गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 46 आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। आओ याद करें। तो बच्चों हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम लोग रेखाखंड के बारे में जानेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि एक रेखाखंड दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी है, यानी कि दो बिंदुओं के बीच की सबसे कम दूरी को हम लोग रेखाखंड कहते हैं। क्यों? क्योंकि अब ये ना इधर बढ़ सकता है ना इधर बढ़ सकता है, ठीक है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, रेखाखंड कहते हैं। रूलर का प्रयोग करते हुए एक रेखाखंड की रचना करना। चलिए तो अब हम लोग स्केल का इस्तेमाल करते हुए एक रेखाखंड की रचना करते हैं। यहाँ देखिए लिखा है उदाहरण, रूलर का प्रयोग करते हुए 5.6 सेंटीमीटर लंबाई की एक रेखाखंड खींचिए। तो, तो बहुत ही इजी है। रचना पद क्या क्या रहेंगे? सबसे पहले आपको रूलर का प्रयोग करते हुए बिंदु ए को शून्य पर, ये देखिए ज़ीरो है, यहाँ पे बिंदु ए और दूसरा बिंदु बी को 5.6 सेंटीमीटर पर चिन्हित करना है। ये 5 और 6 के बीच में 5.6 होगा, ठीक है। पेंसिल की सहायता से बिंदु ए और बिंदु बी को मिला दीजिए, जैसा कि यहाँ मिला दिया गया है। ए बी एक अविशिष्ट रेखाखंड है, तो आपको ए और बी एक रेखाखंड मिल गई, ठीक है, है बहुत आसान। अब क्या है, अब देखिए यहाँ लिखा है रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए एक रेखाखंड खींचना। अब आपको क्या करना है, अब आपको रूलर और प्रकार दोनों का इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो उदाहरण के लिए अब क्या बताते हैं, रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए 5.6 सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचिए, ठीक। अब इसका वो क्या रहेगा पद, तो देखिए लिखा है नंबर वन, सबसे पहले एक रेखा खींचिए जिसका नाम है एल। ये देखिए एल आपको रेखा दिख रही है, उस पर एक बिंदु अंकित कीजिए ए, जैसा कि यहाँ हमने किया, ए अंकित कर लिया कहीं पे भी अपने हिसाब से। इस रेखा को थोड़ा सा लंबा खींचना है, ठीक है। अब हमने ए पॉइंट बना दिया। अब देखिए लिखा प्रकार के नुकीले सिरे को रूलर के शून्य पर रखिए। अब ये देखिए यहाँ पे नुकीले सिरे को रू, रूलर के नो उस पर रखा, यानी ज़ीरो पे रखा, और दूसरा जो पेंसिल वाला हिस्सा है उसे 5.6 पे रखा। ये देखिए इसी प्रकार को खोलकर अब क्या करना है, पेंसिल वाला जो सिरा है वो 5.6 सेंटीमीटर पर चिन्हित करना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक। अब जो इसके बीच की ये दूरी आई है, इसको बिना हिलाए आपको क्या करना है, पॉइंट ए पे रखना। देखिए ये लिखा है, ये सावधानी लेते हुए कि प्रकार के फैलाव में कोई परिवर्तन ना हो, यानी जितना ये खुला है इसके बीच में किसी तरह का कोई परिवर्तन ना हो, ये कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है।
उसके नोकीले सिरे को ए बिंदु पर रखिए, यानी जो ये ए बिंदु आपने बनाया था, ये देखिए, है, ए बिंदु पे आप रख लीजिए। अब आपको क्या करना है, ए को अब क्या करना है, बी पर काटते हुए चाप लगाइए। अब क्योंकि आपने ये पाँच पॉइंट छः का तो खोल ही लिया था, फिर आप ऐसा करके चाप लगाएंगे, जहाँ पे ये चाप इसको काटेगी वहाँ पे आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से, है ना, ये पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। और इस तरह से आपका ये तैयार है। ए बी वाली वंचित वाली लंबाई की 5.6 सेंटीमीटर का रेखाखंड रेडी है आपके लिए। ठीक है, चलिए उम्मीद करती हूँ तक समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ लिखा है आओ करें, नंबर वन दिया गया है, रूलर का प्रयोग करते हुए छः सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड खींचिए। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। देखिए बच्चों, आप ऐसे खींच सकते हैं सिंपल। आपको इसका यहाँ पे एक पॉइंट बनाना है, यहाँ पे एक पॉइंट बनाना है और इसे बना लेना है। तो भी आपके जो भी नाम थे पॉइंट के, उसके अकॉर्डिंग आप इसका नाम रख सकते हैं। तो इसका नाम आप अपनी तरफ से कुछ भी रख दीजिए, ए बी रख दीजिए, क्योंकि वहाँ क्वेश्चन में तो आपको मेंशन किया नहीं गया है। कर लेंगे। सेकंड क्वेश्चन लिखा है, रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए five seven point five centimetre लंबाई का रेखाखंड कीजिए। अब देखिए कि आपके सेकंड क्वेश्चन में भी आपको पॉइंट मेंशन नहीं किया गया है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लकीर खींचनी है, है ना, दोनों साइड इसके एरो लगा दीजिए और फिर एक पॉइंट रखिए, इसका नाम कुछ भी अपनी तरफ से रख लीजिए। फिर आपको रूलर से क्या करना है कि इसको लम प्रकार की मदद से लेके रूलर बनाना है और उसके बाद प्रकार से यहाँ पे आर्क लगानी है। जो ये आपकी आर्क लगेगी इसका नाम कुछ दूसरा रख दीजिए, बी सी जो भी आपको रखना है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूलर का प्रयोग करते हुए 4.5 सेंटीमीटर लंबाई का एक, एक आपको खंड खींचना है। अब ये देखिए तीसरा जो यहाँ आपको दिया गया है, इसमें आप क्या करेंगे, ये पी और क्यू आपको बताया गया है, सिंपल से आपको स्केल रखना है, इसका नाम पी रख देना है, 4.5 तक पहुँचते पहुँचते इसका नाम क्यू कर देना है, सिंपल है। लास्ट क्वेश्चन है, रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए 8.7 सेंटीमीटर का आपको रेखाखंड खींचना है। तो ये बहुत इजी था। चलिए आंसर देख के वीडियो फिनिश करते हैं। देखिए इसका आपको क्या करना है, पहले एक सीधी लकीर खींच लेनी है, ठीक है। लकीर खींचने के बाद आपको क्या करना है, पॉइंट ए बनाना है, बाकी प्रकार से यहाँ देखिए ये आर्क लगानी है और आर्क लगाने के बाद ये आपका रूलर को आप खोल के आर्क लगाएंगे ना प्रकार से, और ये आपका बन जाएगा, इसे मिला लेंगे, है ना, आसान कर सकते हैं। चलिए तो अच्छी worksheet को हम यही ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.